नमस्ते दोस्तों आज की इस ओनलाइन क्लास में हम क्लास 12 सब्जेक्ट केमेश्ट्री चैप्टर वन सॉलिड इस्टेट तोस अवस्ता का एक महत्पूर्ण टोपिक तोसों में अपूर्ण था यह किस्टल दोस यह किस्टल तूटी के बारे में बात करेंगे जहां से करते हैं उससे पहले बोश्टर लाइन की हीमत मत खोना मेरे दोस्त अभी तो बहुत आगे जाना है जिनोंने कहा था तेरे बसका नहीं उन्हें सबसे पहले करके दिखाना है तो आज की अपनी क्लास है, इस्टार्ट करते हैं, जो नए स्टूडेंट है, वो चैनल को लाइक, शेर और सब्क्राइब प्रेंडा ना भूले, जिससे अपनी जब भी ओनलाइन क्लास होती है, तो आपके पास नोटिविक्शन प्राप्त हो जाता है, और जो नए स्टूडे आपको टाइम क्लास मिल सके, तो आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले आज की इस टूपिक की बात करते हैं, तो अपना जो टूपिक है, तोसो में अपनता, ओबलिक्ट, किस्टल दोस, तोसो में अपनता, ओबलिक्ट, किस्टल दोस, तोसो में अपनता, ओबलि इसके लिए हम एक शब्द और काम लेते हैं किस्टल टूटी तो तीनों में से जो भी लिखा हो बात एक ही है तो तीनों शब्द अपने को याद क्या करने हैं तोसों में अपुर्णता कमी बोल सकते हो क्रिश्टल दोस या क्रिश्टल टूटी सबसे पहले हम बात करते हैं कि क से जामिती में वैस्तों होते हैं सिर्फ होते हैं स्थान टोटी हो जाती है अबوتए दो परकार के होती इसको लिखना कि टोसों में अपोण्ता कृष्टल दोस टोटी तो इसके लिए प्रसेलिये सबसे पहले आप यहां से थोड़ी से थोटी से बाट वो समझ सकते हो जिसे हम समस्झतें कि जैसे आपने क्या किया ये आविवी कन किस्टल जालक में जो आविवी कन होते हैं वो एक निस्चत इस्तान पे होते हैं कहां होते हैं एक निस्चत इस्तान पे इस प्रकार से व्यस्तित होते हैं लेकिन ये condition तब लागो होती है जब temperature क्या हो zero Kelvin, okay नहीं है zero Kelvin हो जिसको हम क्या बोलते हैं, पराम, सुनने, ताफ, क्योंकि इस अबस्ता में जो किस्टल होती है, उसकी जो उड़जा होती है, वो सुनने होती है, लेकिन जिसे से टेमपरेचर से बढ़ता में बता आपना रूम टेमपरेचर की भी हम बात करें, तो 2208 में केलवीन होता है, तो इन किष्टल में जो आभिवी करना उनको energy प्राप्त होगी और energy के कंद कुछ किष्टल अपना इस्थान छोड़ के किष्टल जालक से बाहर चले जाते हैं कुछ किष्टल, extra इस किष्टल जालक में आ जाते हैं किष्टल की जो आदस तरह तोड़ी विचलित हो जाती है इसी चीज को हम क्या बोलते हैं किष्टल दोस या क्या कह सकते हैं किष्टल तूटी कह सकते हैं तो इसके बारे भी हम डिचल से बात करेंगे प्रहें डेफिनेशन फिर इसके परकार तो इस्टार्ट करते हैं कि किस्तर जालक में किस्तर जालक में आव्यवी कंड एक कि निश्चित जामिती में व्यश्चित होते हैं ऐसे किस्टल आदस किस्टल कैलाते हैं यह इस्टती कौन सी? आदस किस्टल की इस्टती यह इस्टती केवल परम सुन्यता अर्थाथ 0 केल्विन परम सुन्यता अर्थाथ 0 यह इस्टती केवल परम सुन्यता पर संभाव होती है यहां से तो बात कि किस्टल आदस किस्टल जिसमें अभीविकर्ण एक निस्थ करम में हो और यह इस्थितिक कब पॉसिबल होगी जब टेमपरेचर कितना हो जीरो के लिए कि उसमें एनिजी बिल्कुल जीरोगे लेकिन जैसे टेमपरेचर में वर्द्ध होगी तो किस्टल में कुछ अभीविकर्णों में किसी भी कारण से एनियमिता विचलन उत्पन हो जाए तो वह खेलाता आपका किस्टलों में अपॉन्टा किस्टल दोस्या तूटी तो इसको कुछ चया हो तो आप इस प्रकार से यहां पर लेंग्वेज के रूपर करके ले सकते हैं कि किस्टल में किस्टल में किस्टल में आभीविकर्णों में किसी कारण से आनियमिता अपॉन्टा या विचलन हो जाता है इसे अब तीनों में तोसों में अपॉन्टा किस्टल दोस या किस्टल तूटी तो इसे किस्टल दोस कहते हैं किया कहेंगे तो एक सिंपल सी लिंग्विज में हमने इसको लिखा रहा है कि इस ecosystems सी बात तो आप इसका इपना स्केर्ट, उसके बाद अब किश्टलडोस किस्टल टूटी कितने प्रकार कि होती है क्या क्या होता हुब उसके बारे में Jahan सबस मुझें के घृट। अब यहां से अपने को समझना है किह हम इसको किस प्रकार से याद परना और क्या क्या क्यों बन daar और तो सबसे पहले आप समझो कि जो टोसों में पूंटा किस्टल दोस ये किस्टल टुटी होती है वो दो परकार की होगी कितने परकार की होगी दो परकार की पहले को हम बोलते हैं रेखिए दोस लाइने डिफेक्ट दूसरा होता है बिंदु दोस पॉइंट डिफेक्ट रेखिए दोस और दूसरा ह आपने साल्येबस में कौन सा टॉपारिक है दोस का मतलब क्या होता है कि जब किश्टल जालक की पूरी की पूरी पूरी एक पक्ति में एक लाइन में हinos अजाती है तो उसको तो हम क्या बोलते हैं रेखिए दोस्त तो सिंपल सी एक लिंग्विज में चोटी सी लिंग्विज में यहां पर हम चाहे तो लिसकते हैं कि जब किस्टल जालक की जब किस्टल जालक की पंग्ती में पूरी की पूरी लाइन ही गाइब हो जाती है तो उससे आप क्या बोलोगी रेखिए दोस्त अब बात करते हैं बिंदु दोस्त में क्या होता है कि किस्टल जालक में जो अवीवी कंधो होते हैं उस अब्षाण थोड़ जाती है नो नो अव्धों के इनके बिंदु दोस्त कि बिंदु दोस्त में किस्टल में उस्बाइब कंधों कि करने करते हैं तो अगर लिखना चाहे तो यह लिख सकते हैं कि किस्टल में उपस्तित आवियवी किस्टल में उपस्तित कुछ आवियवी करणों के कारण जो दोस उत्पन होता है उसे हम क्या बोलते हैं बिंदु दोस क्या बोलते हैं बिंदु दोस अब यहां से आपको समझना है कि आपका जो बिंदु दोस होता है बिंदु दोस है वो आपका तीन प्रकार का होता है यहां से आपको यहां समझना है यहां से अपनी कुशन बनना start होंगे बिंदू-स पहले दोस को हमने नाम दिया है स्टाइकियो मिट्री दोस पहला दोस कोन सा है इस्टाइकियो मिट्री दोस दोस होगा आपका नौन इस्टाइकियोमेट्री डोस और तीसरा होता है आपका अश्रुदता डोस तो यहां से आपके यह बात बिल्कुल किलिए रोहने चाहिए कि बिंदू डोस है वो तीन परकार का होगा यहां से कुशन अच्छा बनेंगे आपके कि बिंदू डोस कितने परकार कियों होते हैं तीन परकार का पहले पहला कौन सा इस्टाइकोमेट्री डोसरा नोन इस्टाइकोमेट्री डोस और तीसरा क्या होता है अश्रुदता डोस अब हम बात करेंगे यह तीनों कौन से होते हैं नहां से एक कुशन सबसे अच्छा बनता है कि जो इस्ट्राइक क्यों मिट्री दोस होते हैं ये च्यार प्रकार के होंगे हैं इस्ट्राइक क्यों मिट्री दोस कितने प्रकार के होते हैं च्यार प्रकार के होते हैं नंबर पहला दोस होता है रिक्तिका दोस दोसरा दोस होगा आंत्रा आासी दोस पहला दोस, रिक्तिका दोस, दूसरा दोस, आंत्रा कासी दोस और तीसरा फ्रैंकल दोस, और नंबर च्यार शोट की दोस नमबर च्यार शौट की दोस्ट यहां से मुखेते इन च्यार में से भी आपके फ्रेंकल और शौट की यहां से चिल्दी आपके बोर्ड एक्जामे कुशन आते हैं तो फिर से रिपीट करें इस्ट्राइकोमिट्री दोस्ट कितने बरकार के हैं च्यार परकार के कौन-कौन से रिक्ति का दोस्ट, अंतराकासी दोस्ट, फ्रेंकल दोस्ट और शौट की दोस्ट अब सबसे पहले तो आपके ये confusion होगा कि सर ये स्टाइको मीटी दोस्ट क्या होता है कि ऐसा दोस जिसमें किस्टल जालक में धनाईन और रिनाईन की संग्या का अनुपात सदेव समान होता है धनाईन वे रिनाईन की इस्टाइको मीटी दोस्ट में जो धनाईन और रिनाईन होते हैं उनके पर्माणों की संक्य का जो अनुपात होता, वो सदेव समान होता है, लेकिन नोन इस्टाइपोमेटि डोस में वो समान नहीं होता है, और आशुद्रा डोस में कोई बहार से असुद्धी मिलात भी जाती है, तो इस्टैकमेटी डोस के लिए एक लैन लिखना चाहें तो यहाँ पर यह लाइन इसमें aid कर सकतें कि इस दोस में यहां ना तो इस नीहां लेँख मिर में काने लैन लिखरा हूं कि ए वहे दोस एπειो न Ноju इसमें इस वहे दोस जिसमें एज रेफिए जिसके कारण किस्तल जालक में धनाएन वे रेनाएन की संक्या जिसके कारण किस्तल जालक में धनाएन वे रेनाएन की संक्या का अनुपाद सदेव समान होता है सदेव क्या होता है समान होता है ऐसे दोस को आप क्या बोलते हो इस्टाइकोमेट्री दोस कहेंगे इस्टाइकोमेट्री दोस में चाहे आविविकन बहार जाए अंदर जाए लेकिन जो दनाएन और रेनाएन की संक्या का जो अनुपात होता है वह सदेव क्या रहेगा समान रहता है अनुसुत्र के अनुसार अब इस्टा है क्यों मेटी दोस कितने प्रकार के होते हैं च्यार प्रकार के रितिका दोस अंत्रकासी दोस फ्रेंकल दोस और शोट की दोस इन चारों दोसों के बारे में हम अलग से डिटेल से बात करेंगे तो उससे पहले हम शोट पर फिसीक बार इसका थोड़ा सा तो सीधासी बात एक लिंग्विज में लिखने कि किस्टल जालक में आविवी क्रोणों की जो विवस्ता होती है वो एनियमित हो जाती है उनमें विच्णन उत्पन हो जाता है या उनमें कोई टूटी आ जाती है उसके लिए भी शब्स बोलते हैं और यह दो परकार का होता है रेखे दोस दूसर बिंदू दोस रेखे दोस में किस्टल जालक में किस्टल जालक में की पंक्ति में ही पूरी एनियमित हो जाती है और बिंदू दोस में क्या होता है कि किस्टल में उपस्चित कुछ आविवी करों के इस्तान में परिवर्थन होता है बिंदू दोस अपन बिंदू दोस अपने NCRT जो वत्मार्ड का नया सले बस है उसके अ 4 Cash सराईवन में क्यों सा है बिंदू दोस बिंदू दोस में कियोजा सिपने परकार के होते हैं अपने मांड में मिल्कुल किलेर होने चैंदेर बिंदू कि अशुदता दोस, क्या होता है, अशुदता दोस, तीसा क्या होगा, अशुदता दोस, अब इस्टाइक्यो मेटी दोस में क्या होता है, कि इसमें विशेज बाद धनकनी है, कि इसमें धनायन वर रिनायन की संक्या का अनुपात सदेव समान होता है, इस्टाइक्यो मेटी दोस में धनायन और रिनायन की संक्या का अनुपात है वो सदेव क्या होता है समान होता है और एक चीज़ हो देशक्त है जो इस्टाइक्योमेटी दोस में जो अनुसुत्र में जो परमानों की संक्या होती है वो सदेव पुणांक में होती है पुणांक में होती है और इस्टाइक्वमेटि दोस्ट कितने परकार के च्यार परकार के पहला अंत्रा रिक्तिका दोस्ट दूसरा अंत्रा कासी दोस्ट तीसरा फ्रेंकल दोस्ट और चुट्रा शोट की दोस्ट फ्रेंकल और शोट की दोस्ट में अंत्र वाला कुशन बोर् अब भी भी पुछे जाने की संभावना है अब यहां से मैं एक चीज इंपोर्टेंट और बता दू कि जो फ्रेंकल और शोट की दोस्त रिक्तिका और अंतर का से क्या है अभी हम बात करेंगे इनके बारे में आपको यह समझना कि जो फ्रेंकल और शोट की दोस है यह दोनों के दोनों आइनिक टोसों में पाए जाते है आइनिक योगी कोमी या आइनिक टोसों में आइनिक कंपाउंड होते हैं उनके मद्दे कौन से दोस होंगे फ्रेंकल और शोट की दोस होते हैं आयनिक कंपाउंड में फ्रेंकल और स्षर्ट की दोस्त होते हैं और आपके रिक्तिक और अंत्राका से दोस्त होते हैं वो आपके चाहित आप सबसे हों होंगे और फ्रयंकल और शोट की दोस्त होंगे वह किस में हुंगे आपके आईनिक दोसों कंदर होते हैं यह बहुत जारत नहीं कि ओभ चुछ्ट की डोस किस परकार के में आनिक डोस में पाए जाते हैं तो आप इसका स्क्रिंशोट सिद्धी ने पाएनधियां तो आप इसका स्कीन शोट ले जल्दी से फिर हम आगे बात करते हैं, तो उम्मीद है कि यहां तक को इतनी विशेज बात नहीं है, जो आपको समझ में नहीं है, बिल्कुल इसली है, और आप इसको एक दो बार पढ़ोगे, तो इसली आपको याद हो जाएगा, और जब तक आ आप इनको स्कीन शोट लेकर अपनी नोट बुक में नोट नहीं करोगे, जब तक आप इनको अपनी नोट बुक में नोट नहीं करोगे, तब तक यह आपको याद नहीं होंगे, तो मेनत तो आपको करनी पड़ेगी, और मेनत करोगे तभी अपनी किसमत बढ़ लेगी, तो कर लेंगे तो इसको मैं मिटा रहा हूं यहां से जब तक मैं करता हूं जिन जिन सात्यों ने अभी इस वीडियो के लिंक को शेर नहीं किया है अपनी साथ्यों को तो साथ्यों सेंड करते कि जितनी जदा वाचिंग जितनी अच्छी होगी पढ़ाने का मज़ा उतने ही अच्छा आता है एक स्ट्रेंट का कमेंट्स आया तो अपनी क्लास का टाइमिंग बढ़ा दें बहुत लंबा कर लूँगा लेकिन जब तक समझा रहा हूं यहां से कि कि रिक्तिका दोस और दोस आओ गया अप्ठा अंत्रा कासे दोस दोनों को पर लें डाइग्राम मना के समयने की कुश्चिस करते हैं ठीक है सपोज किया कि कि यह को किस्टल है ठीक है यह को किस्टल है और किस्टल में क्या होंगे आवेविकन तो माना कि इसमें आवेविकन इस प्रकार से वेस्टत है कि थोड़े बड़े बन गये हैं थोड़े बनाने बढ़ेंगे साइज में अब यहां से आप समझों कि यह कंडिशन सेम ऐसी है कि यहां पर इनमें आवेविकन यह यह क्या आवेविकन इनके इनके नदें कि यह कंडिशन है और यहां पर यह क्यांसे देंदर आवेविकन अब यहां से जो समझाना चारा हूं उसको समझना बिल्कुल के लिए कोई प्रोडम वाली बात आपके नहीं रहेगी कि यह किस्टल है एक किस्टल के अंदर रेडिर गए वह आवेविकन अब देखो इन आवेविकन जहां इस्तित है उसके अलावा यह जो खाली स्थान बज गया है उसको ब अब देखो कि यहां पर आवेविकन है कोई आवेविकन अपना इस्तान थोड़कर इस किस्टल जालक से बहार चला गया यहां आवेविकन था अपना इस्तान थोड़कर यहां से किस्टल जालक से क्या हो गया बहार चला गया अब इसके इस्तान पर यह जो खाली इस्तान ब में क्या होता है कि किस्टल जालक से कोई अविविकन अपना स्थान ठोड़के किस्टल जालक से बाहर चला जाता है उसके स्थान पर क्या बन जाती है रिक्तिका तो इस दोस्त को क्या बोलेंगे रिक्तिका दोस्त लेकिन अंत्रकासी दोस्त में क्या होता है कि बहार से कोई अ व्यकान कहां अजाएगा इस अंतागा सी स्टान में अ गया होई रिक्तिगा दोस में आवयावीगाण क्रिश्टल जालक से नर्थात किmont उसके गता है और इसमिंगे कुछ चीज़ बहर चली गई और इसमें क्रिश्टल जालग से underwater और नुद्फासे दौस दोस में धनत्ी होता कि जब किस्टल जालक से कोई आउएवी कंड अपना इस्तान छोड़कर किस्टल जालक से बहार चला जाता है तो उसके इस्तान पर रिक्तिका रहे जाती है और इस दोस को इस दोस को रिक्तिका दोस कहते हैं किस्टल जालक से क्या हो गया बहार चला गया बहार चला गया तो उसके इस्तान पर रिक्तिका बन गए उसे गम क्या रिक्तिका दोस कहते हैं इस दोस में इस दोस में किस्टल जालक के घनतों में क्या होती बढ़ा किस्टल जालक के घनतों में कमी किस्टल जालक के घनतों में कमी आती है किस्टल जालक के घनतों में क्या होती है कमी आती है अब अंतरगा से में करेंगे जब कोई अवियवी कंड जब कोई आवियवी कंड बहार से तिश्टल जालक के अन्ताकासी इस्टल या अन्ताकासी इस्तान में आ जाता है तो इस दोस्ट को अन्ताकासी दोस्ट करते है इसमें किश्टल जालक के इसमें किश्टल जालक के गलत्तों में क्या होगी बघ्योजी इसमें किश्टल जालक के घ्छणतों में वर्डी होती है। किकिश्टल जालक के घ्रन घ्रभशता थां सिंपल और ये बात मैं रिकतिका दोस्ट और अंतल कासी दोस्ट होते हैं वो अनायूनिक खेंप summdata से योगी को होते हैं उनके अंदर पाया जाता है तो कोई विशेज बात नहीं बस इसनी सी बात करनी है कि रिक्तिगा दोस्त में क्या बन जाएगी रिक्तिका बनेगी रिक्तिगा जिसके कान किस्टल जालक के गहनतों में क्या हो जाती है कमी इसमें कोई अभी भी करना है बहा से कहां आ जाएगा अंत्राकासी स्तन में जाता है जिससे उसके घंत्तों में क्या हो जाती है वर्दी हो जाती इसके अलागों मिसेज बात नहीं है तो जल्दे से आप इसका इसके शॉट ले दोनों इंपोटेंट है तब आजाते हैं रिखती का दोस्ट और दूसर हम बात करें हैं अंत्राकासी दोस्ट रिखती का दोस्ट दोस्ट साब में क्या लिखा अंत्राकासी दोस्ट इसके बाद हम नेश्ट इंपोटेंट सबसे ज़्यादा इंपोटेंट फ्रेंकल और शोट की दोस करते हैं तो दल्दे से इसका स्क्रीन शोट लें कि अब दो आगे बात करें अब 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 आगे अब आगे अब आगे यह बहुत अच्छे क्रिशन आते हैं सबसे पहले हम समझते हैं अब अब और आइनिक योगी को होगा तो एक धनायन और एक रिणायन उतार अब यहां से कुछ चीज़ें कि जैसे एक डाइग्राम ना लेते इसका कि यह अब आखिए बहुत अब आए झाल झाल यह को किस्टल जालक है क्या है किस्टल जालक और इन किस्टल जालक में यह कोई आयनी कंपाउंड हो तो एक धनाइन होगा और एक है रेनाइन होगा तो जैसे हमने माल लिया कि a प्लस b माइनस a प्लस b माइनस b माइनस a प्लस a प्लस b माइनस a प्लस ए प्लस फेल्पस बी माइनस a प्लस बी माइनस a प्लस द्हानक ना इस प्रत्राशी मुअट धनाइन होंगे तो दनाइन के पास रेनाइन नहींißt तो फ pillar 9-239 कि स्टालाइन गता है अब फ्रैंकल डोस्त में क्या होगा कि कोई जव्ह जड़े कि अंतरकस्थ स्थल माले गां अंत्रकासी इस्थान में घ्ल अब सबना ओगां यह दोस को उन्षावता फ्रेंकल जो भाइज नहीं अपना स्थान इस्थान ठोड़ के अंत्रकासी इस्थान में आ जाता है उस दोस को हम क्या वोलेंगे फ्रेंकल डोस जानगना इसमें धनाइन यह जो आभी भी करने बहुत भार से नहीं आया है अपने इसतान छोड़के कहां पर आया है किस्टल जालक में अंतरकाषी इस दोस्तों क्या वालते फ्रेंकल डोस अब सबसे बड़ी बात है कि धनाइन अपना इसता आईनिक योगिकों में पाया जाता है जिसमें धनायन का अका छोटा होता है और रिनायन का अका बड़ा होता है उन्हें धनायन की तुलनाम में रिनायन का अका काफी बड़ा होता है उन्हें योगिकों में कौन सा अब एक और कि आप जल्दी से कमेंट्स में ये बताओ कि इस दोस के अंदर घनतु में वर्दी होगी या कमी होगी जल्दी से टाइपिंग कि इस दोस में घनतु में वर्दी होगी या कमी होगी ग्रैश कि दिखू कि या को ना गया लांव के यह जडी पॉर्च में यह तो लिखा हूँ टौपिक के रो गया कि पहले बात फ्रेंकल दोस्स किस कमपाउंड होगा प्लस-माइनिक योगी को में पाई जाता है और इसमें धनाएन अपना स्थान फोड़ कि कहा जाता है और तब आएगा जहां धनाएन का कि वह दोस जिसमें चोटा दनायन यह कोई दनायन भी लेशक्ते को प्रवबने चोटा कि वह दोस जिसमें चोटा दनायन अपना इस्तान छोड़ कर कि वह दोस जिसमें चोटा दनायन अपना इस्तान छोड़ कर कि श्टर जालक के कि श्टर जालक के अंतरकासी कि श्टर जालक के अंतरकासी इस्तान में आ जाता है उसे फ्रेंकल दोस कहते हैं पहला पॉइंट क्लियर हो गया दोसा फ्रेंकल दोस उन आइनिक योगी को में पाया जाता है यह है उन आइनिक योगी को में उन आइनिक योगी को में पाया जाता है जिन में धनाइन का आकार रिनाइन की अपिक्षा छोटा होता है इस दोस में किष्टल जालक का घनतूर अप परिवर्थित रहता है इस दोस में किष्टल जालक का घनतूर अप परिवर्थित रहता है और एक्जाम्पल की बात करें तो A, G, C, L A, G, I A, G, I, O, Z, S यह एक्जाम्पल है तो इसको आप इसली यहां से याद कर सकते हो यह डाइग्राम किस का बनाए है आफ फ्रेग्ल दोस चाओ तो यह जरूर लिख जिया गरिजी चित बनाव चित किस का बनाrau रहे है आप फ्रेग्ल टॉटी का इसका बनाए है फ्रेअधकल टॉटी का अपना टोपिक क्या है फ्रेंकल दोस तो फ्रेंकल दोस में क्या होगा कि छोटा धनायन अपना इस्तान छोड के कहां चला जाता है अंत्राकासिस्तान में आ जाता है और ये किन योगी को में पाय जाता है जहां पर धनायन का आकार धनायन का आकार रेनायन की अप्रिक्षा क्या होता है छोटा होता है सबसे important बात इसमें किस्टल जाला का घनतु क्या होगा एप परिवर्थत रहता है एक्जामपल AGCL AGI JNS ये इसके एक्जामपल है तो ये तो पर दोस्ट हुआ का फ्रेंगल दोस पौन सा अब हम बात करींगे शोट की दोस्ट की तो पहले आप इसका लगली से स्कीन शोट ले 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 और उसके वाद हम आगी बात करें आगwang ऑगर शोट की दोस्ट दीखा जाए तो लगबग इसका आपोजिट है कि एजी आई है यहां पर इसके इस्क्रिंशोट अपने ले लिया होगा अब अब आगे हम बात करें तो डाइग्राम तो अपने काम आजाएगा बात की चीज़े मैं यहां से मिटा लेता हूं अब देखो आगे अगर हम बात करना चाहिए तो इसी चीज़ दियाग्राम को हम इस प्रकार से बनाते हैं कि इसको अठाया मेंने क्या हुआ अब अगला जो दोस है वो क्या होता है शौट की दोस या शौट की टूटी अब कुछ बच्चों में फ्रेंकल और शौट की दोस में कुछ कन्फिजन होता है वह समझना आप किरगेट खेलते हैं ठीक है तो जब किरगेट खेलते हैं तो हम गेंद के क्या माते शौट मारेंगे और अगर जोर से शौट मार दिया तो गेंद क्या होगी बाउंड इसे बाहर और और जोर से मार गए तो अग्दम आउट बाहर चली जाएगी तो शौट की का मतलब तो इसमें धनायन और रेनायन दोनों साथ में जाएंगे जिसके कार्ण इसमें आवेस में कोई परिवर्तन नहीं होता है तो फ्रेंकल इस शोट की दोस में क्या हुआ कि जैसे एक धनायन और एक रेनायन किस्टर जालक से क्या होगे बहार चलेगे शोट की कमलक शोट बारा बहार चलेगे और दोनों साथ जाएंगे बराबर संक्या में धनायन और रेनायन तो वो दोस क्या खेलाता है शोट की दोस तो वह है दोस जिसमें धनाइन और रेनाइन समान संक्या में किस्टल जालक से बहार चले जाते हैं, उसे शोट की दोस कहते हैं, पहला पर दोसा, इसमें दोनों समान गए तो कि दोनों का अकार समान होता है, तो शोट की दोस उन आइनिक योगिकों में पाया जाता है, जिसमे फिस पे धनैन और रेनाएन का backwards और ब्राबर होता है अब गया तो क्रींह बूसक्त क्या होगी पेस्ट हुआ रिजामपल यह होगी तो इसके Lavra करें कोई g कि चित्र किसका बनायता आपने ये शोट की दोस्त का किसका शोट की दोस्त का डाइग्राम है पॉइंट क्या लिखोगे वह सुनों यहां पे कि वह है दोस जिसमें धनाइन वर रिनाएं वह है दोस जिसमें धनाइन वर रिनाएं समान संक्या में किष्टल जालक से पहाल चले जाते हैं वह है दोस जिसमें धनाइन वर रिनाइन समान संक्या में किष्टल जालक से बहार चले जाते हैं उसे शोट की दोस कहते हैं कि यह दोस उन आइनिक योगिकों में यह आइनिक योगिकों में पाया जाता है जिसमें धनाइन वर रिनाइन जिसमें धनाइन वर रिनाइन का आका बराबर लगबर बराबर होता है अगला कि इस दोस में किष्टल जालक के घनतों में कमी आती है एक जामपर एकना जाएं तो एने सीयल के सीयल सीयल आ दी तो उमीद है कि यह चीज़े आपको बिल्कुल समझ में आ गई फ्रेंकल दोस अपनी बात के लिए रहो गई कि किसकी बात करें अब शौट की दोस की शौट की दोस वह है दोस जिसमें धनायन और रिनायन समान संक्या में किष्टल जालक से क्या होगे बाहर चले जाएंगे और सबसे बड़ी बात है इसमें धनायन और रिनायन का अकार क्या होगा बरावर होता है किस्टल जालक के घनतों में क्या जाती है कमी तो अब बोड़ एक जाम में यह तो फ्रेंकल दोस शौट की दोस कैसे हो तो इनके बार में पूस्चता है यह सबसे अच्छा क्यूशन अब एक इंपोर्टेंट कुशन, जो बड़ एक दो आ चुका है, उसकी बात कर लेते हैं, एक ऐसा compound जिसके अंदर short की दोस और frankal दोस दोनों पाए जाते हैं एक ऐसा योगी का नाम बताइए जैसे मैं frankal और short की दोस दोनों में पाए जाता है तो इसका right answer होगा लिख लेना बहुत important question होता है सिल्वर ब्रोमाइड क्या लिखा है सिल्वर ब्रोमाइड एजी वियाड एजी वियाड ऐसा compound है जिसमें frankal और short की दोनों दोस पाए जाते हैं जैसे कुछ बाते होती है जो हम लिखते नहीं लेकिन फिर आप दोनों दोस पाए जाते हैं उसका answer क्या होगा एजी वियार सिल्वर ब्रोमाइड तो उमीद है आज का अपना जो टोपिक था टोसों में अपोंड तक किस्टल दोस्ट किस्टल टूटी जिसमें हमने बिंदू दोस में इस्ट्राइकोमेटी दोस्ट और समाप्त करते जे हिंद जे भारत